हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ बिहार का एक बहुत ही फेमस रेसिपी और इस रेसिपी का नाम है खजूर। बहुत जगह इसे खजूरिया भी कहते हैं। बिहार में बहुत सारे त्योहारों में इसे बनाया जाता है। छठ पूजा में भी इसे प्रसाद के तौर पे बनाया जाता है, पर आप इसे ऐसे भी बना के खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी होता है, बिल्कुल बिस्किट जैसा होता है, पर हम इसे फ्राई करके बनाएंगे। आप इसे एक बार बना के एयर टाइट डब्बे में रख के महीनों तक खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता। ये बहुत खास्ता भी होता है। आप देख सकते हैं ये कितने आसानी से टूट रहा है। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अभी दीपावली आ रहा है तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइएगा और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप एक बार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, आपको पसंद आएगा ये रेसिपी। तो चलिए हम बनाते हैं खजूर। खजूर बनाने के लिए हम यहाँ पे दो कप मैदा लिए हैं, पर आप इसकी जगह पे आटा भी ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे दो कप मैदा ले लिए हैं। इसमें हम डाल रहे हैं one fourth cup refined oil. आप इसके जगह पे घी भी ले सकते हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहे तो आटा और मैदा दोनों मिक्स करके भी ले सकते हैं या सिर्फ आटा भी ले सकते हैं। आप अपने पसंद से इसे बना सकते हैं। हम यहाँ पे सिर्फ मैदा लिए हैं और अब इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। तब तक मिक्स करना है जब तक ये आटे का लड्डू जैसा ना बनने लगे। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो गया है और हम थोड़े से आटे को ऐसे दबा रहे हैं ना तो वो लड्डू बन जा रहा है। इसका मतलब है कि अच्छे से मैदे में तेल मिल गया है। अब इसमें हम डालेंगे एक कप चीनी पिसा हुआ पाउडर शुगर ले रहे हैं हम यहाँ पे। दो कप मैदा लिए थे तो हम एक कप चीनी ले रहे हैं। चीनी को पीस के ले रहे हैं। आप मीठा अपने पसंद से ज़्यादा कम कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा चाहिए तो चीनी और ज़्यादा रख सकते हैं, अगर कम चाहिए तो थोड़ा चीनी कम कर लीजिए। चीनी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे आधे चम्मच करीब सौंफ और थोड़े से सूखे हुए नारियल को हम कद्दूकस कर लिए हैं तो वो इसमें डाल लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें और बहुत सारे ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं अपने पसंद के, जैसे काजू, बादाम, किशमिश, आपको जो भी पसंद है ना वो यहाँ पे काट के छोटे-छोटे टुकड़े में काट के डाल सकते हैं। तो इसे डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब हम लेंगे दूध। तो हम यहाँ पे एक कप दूध लिए हैं, पर इसे एक बार में बिल्कुल नहीं डालना है। थोड़ा थोड़ा सा दूध हम इसमें डालेंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। इसे गूंदना नहीं है, इसे बस थोड़ा सा गीला करना है हमें, ताकि हम इसे लड्डू की तरह हाथ में बनाए ना तो ये लड्डू जैसा बनने लगे। तो थोड़ा थोड़ा सा दूध डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। एक बार में ज़्यादा दूध बिल्कुल नहीं डालिएगा, नहीं तो ये बहुत गीला हो जाएगा तो फिर वो अच्छा नहीं बनेगा।
तो थोड़ा थोड़ा सा दूध डालेंगे और इसे अच्छे से हम मिक्स करते जाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बहुत गीला हो गया है। अब ये ऐसा हो गया है कि हम इसे आराम से लड्डू बना सकते हैं। तो हमें ऐसा ही चाहिए, इससे ज़्यादा गीला नहीं कीजिएगा। तो अब हम खजूर बना लेंगे। बिहार में वैसे खजूर बनाने के लिए एक सांचा आता है जिस पे खजूर बनाया जाता है, पर आप इसे ऐसे ही हाथ पे प्लेन कर लीजिए और उंगली से दबा के थोड़ा सा पतला कर लीजिए। बस बन गया हमारा खजूर। आप इसे कोई सा भी शेप में बना सकते हैं। आप चाहे तो राउंड शेप में भी बना सकते हैं, लंबे शेप में भी बना सकते हैं। आप इसे अपने मनपसंद शेप में और अपने मनपसंद साइज़ से बड़ा छोटा जैसा चाहे वैसा बना सकते हैं। बस इसे हाथ से प्लेन कर लीजिए और दबा के थोड़ा सा पतला कर दीजिए। बन गया हमारा खजूर। और थोड़े से खजूर में ना ऐसे किनारे किनारे फट जाएगा तो इससे कोई बात नहीं है, इसका मतलब है कि ये बहुत खास्ता बनने वाला है। तो अब यहाँ पे मेरा पूरा खजूर बन गया है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। गैस ऑन करके हम तेल चढ़ाए हुए हैं और गैस का फ्लेम आप बिल्कुल स्लो टू मीडियम रखिएगा, हाई नहीं होना चाहिए और तेल भी हमारा ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये खजूर इसमें डालते ही डार्क हो जाएगा और ये अंदर तक नहीं सिकेगा। इसे स्लो गैस पे हमें फ्राई करना है ताकि ये अंदर तक अच्छे से फ्राई हो जाए और तभी ये खास्ता होगा। अगर आप इसे हाई फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे तो ये खास्ता बिल्कुल नहीं होगा। तो इसे आप स्लो गैस पे ही फ्राई कीजिए, तभी ये खास्ता होगा। तो एक बार में जितना आएगा उतना हम रख लेंगे और डेढ़ से दो मिनट तक हम इसे फ्राई करेंगे। फिर हम इसे आराम आराम से पलट लेंगे। आप देख सकते हैं ये एक साइड हो गया है तो हम इसे पलट रहे हैं। इसे थोड़ा ध्यान से पलटिएगा क्योंकि ये बहुत खास्ता रहता है तो टूटने का थोड़ा डर रहता है, तो इसे हम आराम आराम से पलट लेंगे और फिर दोनों साइड से इसे हम फ्राई करेंगे। लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो इसे आराम आराम से पलट के दोनों साइड से हम फ्राई कर लेंगे। अगर आप इसे थोड़ा सा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप मैदे की जगह पे आटा ले लीजिए। आटा से आप इसे बना सकते हैं। आटे से भी ये बहुत टेस्टी बनता है और आप एक बार में ज़्यादा बना के एयर टाइट डब्बे में बंद करके रख सकते हैं। आप इसे महीनों खा सकते हैं, आप इसे चाय के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे मेरा पहला बैच तैयार हो गया है, हम इसे निकाल लेंगे। हमें इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा हम डार्क नहीं करेंगे। तो पहला बैच मेरा तैयार हो गया है, हम पूरे खजूर को निकाल लेंगे, आप देख सकते हैं। और सेम प्रोसेस से बाकी बचे हुए खजूर को भी हम फ्राई कर लेंगे। बस इसे आप स्लो गैस पे फ्राई कीजिएगा तो ये बहुत खास्ता बनेगा। एक बैच को फ्राई करने में आपको पाँच से छः मिनट लग सकता है।
तो स्लो गैस पे हम इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पे मेरा पूरा खजूर बन गया है। आप देख सकते हैं कितना यमी दिख रहा है, बिल्कुल बिस्किट जैसा लगता है। आप इसे बना के रख लीजिए और शाम में ऐसे स्नैक्स की तरह भी आप खा सकते हैं। ये बहुत टेस्टी लगता है, बच्चों को ये बहुत पसंद आता है। आप इसे ऐसे भी बना के खा सकते हैं। अभी दीपावली आ रहा है तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। इसे बनाना भी बहुत आसान है, आप देख सकते हैं कितना आसान है इसे बनाना। और अगर आप इसे थोड़ा हेल्दी बनाना चाहते हैं तो आप इसे आटे से बना लीजिए। बहुत खास्ता भी बनता है ये। आप देख सकते हैं कितने आसानी से ये टूट रहा है, बिल्कुल बिस्किट जैसा होता है ये। तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा ये रेसिपी। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। और वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you. मिलते हैं आपसे फिर नेक्स्ट वीडियो में।